नमस्ते बच्चों, आज मैं आप लोगों को Class 9 Kritika का पाठ Kis Tarah Aakhirkar Mein Hindi Mein Aaya, इसका मैं PART 2 बना रही हूँ। और PART 1 देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और बच्चों, मैं Class 9, Class 10 Kritika, Kshitij, Sparsh, Sanchayan, इसका मैं सारा वीडियो बना चुकी हूँ, फुल एक्सप्लेनेशन, क्वेश्चन आंसर और समरी, और हिंदी व्याकरण बहुत ही आसान रूप में मैं बनाई हूँ। तो उन सबको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो अभी हम लोग पढ़ेंगे Kis Tarah Aakhirkar Mein Hindi Mein Aaya, PART 2 में देखते हैं कि लेखक क्या कहना चाहते हैं। तो लेखक बता रहे हैं कि मुझे इसकी कभी कोई ज़रूरत सी ना महसूस हुई, शायद ऐसा वहम मतलब आशंका मुझे था, जो आशंका ही था कि मेरी निजी एकांत की दुनिया में मेरे साथ चलने वाला कोई नहीं है और क्यों हो। खैर, मतलब लेखक यहाँ बता रहे हैं कि उनको ऐसा लग रहा था कि मेरे साथ चलने वाला कोई नहीं है, मेरे साथ सहारा देने, मेरे को सहारा देने वाला कोई नहीं है। तो यह सब बात वे पहले सोच रहे थे। अब आगे बता रहे हैं कि ये 36, 37, 37, 38 के साल के थे। तो उस समय की बात बता रहे हैं लेखक कि 1936, 37 की बात बता रहे हैं, 38 की बात कि जी हाँ। तो बच्चन ने मुझसे कहा तुम यहाँ रहोगे तो मर जाओगे। अब बच्चन जी उनको बता रहे हैं कि लेखक को कि तुम अकेले यहाँ रहोगे तो मर जाओगे, चलो इलाहाबा-, इलाहाबाद और एमए करो। और उनको बच्चन जी बोले कि तुम इलाहाबाद चलो और वहाँ पर तुम एमए कर लेना। और हमारी दुकान पर बैठने वाले देहरादून के प्रसिद्ध डॉक्टर मुझसे कह रहे थे तुम इलाहाबाद जाएगा तो मर जाएगा। तो एक तरफ तो यहाँ उनको बच्चन जी कह रहे थे कि इलाहाबाद चलो तुम मर जाओगे, क्योंकि बच्चन जी जानते थे कि यहाँ पर अकेला रहेंगे तो वह ये घुटते रहेंगे, कोई है भी नहीं जान पहचान के, इसलिए वे चाह रहे थे कि इलाहाबाद चले जाएं। दूसरी तरफ दुकान पर बैठने वाले जो डॉक्टर थे वे उनको कह रहे थे कि तुम इलाहाबाद जाएगा तो मर जाएगा। मगर मैं तो देख चुका था कि फेफड़े के मरीजों के लिए, गरीब गुरबा के लिए वह क्या नुस्खा लिखते थे। अब यहाँ पर डॉक्टर के बारे में लेखक बता रहे हैं कि वे डॉक्टर किस तरह के थे। अगर कोई लंग्स के मरीज आते थे तो वे क्या लिखते थे, कैल्शियम लैक्टेट लिखते थे 3 टाइम्स अ डे। और कैल्शियम लैक्टेट उन दिनों आने में 1 आउंस आता था।
मैं अपने दिल में बेफिक्र था। तो इन सब बातों का भी यहाँ पर जिक्र किए हैं। आगे बता रहे हैं कि इलाहाबाद लेखक पहुँचे हैं। इलाहाबाद आया तो बच्चन ने क्या किया? बच्चन के पिता मेरे लोकल गार्जियन के खाने में दर्ज हुए। अब जब वहाँ पर इलाहाबाद लेखक पहुँचते हैं तो बच्चन के पिताजी जो हैं, हरिवंश राय बच्चन के, वे उनके गार्जियन के खाने मतलब गार्जियन बने। उन्होंने उर्दू फारसी की सूफी नज़मों का एक संग्रह, उर्दू फारसी की एक सूफी नज़्म होती है, तो उस तरह के वे कविता संग्रह उनको बड़े ही स्नेह से लेखक को दिए और वह आशीर्वाद अरसे तक मेरे साथ रहा और एक अर्थ में अभी भी है और लेखक अभी भी उसको संभाले हुए हैं, इस बात को बता रहे हैं। और बच्चन ने एमए प्रीवियस और फाइनल के दोनों सालों का जिम्मा लिया और बच्चन जी उनको एमए और final, MA MA previous और फाइनल दोनों सालों का फीस वे भरे। देखो, जब भी तुम इस काबिल हो जाओ, यानी तुम्हारी नौकरी लग जाए, तब वापस कर देना। और दोनों सालों की फीस वे भर दिए और उनको बोले कि जब तुम काबिल हो जाओगे, यानी तुम्हें कोई नौकरी मिल जाएगी, तब मुझे ये पैसे वापस कर लेना, चिंता मत करो। इन ना इस काबिल हुआ और ना मैंने चिंता की। तो यहाँ पर लेखक बच्चन जी के बारे में बता रहे हैं कि वे कितने आ, मतलब ऐसे व्यक्ति थे जो उनको पल पल साथ दिया करते थे। तो इस बात का यहाँ पर जिक्र किए हैं। आगे बता रहे हैं कि बच्चन का प्लान यह था कि मैं किसी तरह एक काम का आदमी बन जाऊं। उनके स्वयं अंग्रेजी में फाइ, फाइनल कर लेने, दस साल की मास्टरी के बाद और बीटी कर लेने के साथ साथ मैं भी यूनिवर्सिटी से डिग्री लेकर फा, फारिग हो जाऊं, मतलब फ्री हो जाऊं। तो बच्चन जी ये सोचते थे कि किसी तरह लेखक जो है काम के आदमी बन जाएं और उनके स्वयं अंग्रेजी में फाइनल कर लेने के दस साल की मास्टरी के बाद और बीटी कर लेने के साथ साथ मैं भी यूनिवर्सिटी से डिग्री लेकर फ्री हो जाऊं, मतलब यूनिवर्सिटी से डिग्री भी ले लूं। तो इन सब के बारे में बच्चन जी सोचते थे ताकि कहीं पैर जमा कर खड़ा हो सकूं, यानी अपने पैर पर खड़ा हो सकूं। सो कहाँ होना था, कहीं ना कहीं यह बात पिताजी की सरकारी नौकरी को देखकर मेरे दिल में बैठ गई थी कि नौकरी नहीं करनी है। अब लेखक यहाँ बता रहे हैं कि लेखक के जो पिताजी सरकारी नौकरी कर रहे थे तो इनको सरकारी नौकरी पसंद नहीं था, क्योंकि सरकारी नौकरी उस समय अंग्रेज का शासन था और अंग्रेज के शासन में सरकारी नौकरी करने वाले को अंग्रेज सरकार की हुकूमत जो होती है उसको निभाना पड़ता है और अंग्रेज़ सरकार जो कहेंगे उसको करना ही पड़ेगा। अगर देश के खिलाफ भी काम करना है तो जो अंग्रेज़ सरकार के काम करेंगे तो उनको यह सब काम करना ही पड़ता है। तो यह सब बात सोचकर लेखक के के दिल बैठ जाती थी। मतलब वे नहीं चाहते थे कि अंग्रेज़ सरकार की नौकरी करें। मैंने कभी कोई तर्क वितर्क अपने आप से नहीं किया। मेरा ख्याल और अब मैं साफ साफ देखता हूँ और कह सकता हूँ कि यह बस घोंचूपने की हद थी। मतलब यह सब अपने बारे में बता रहे हैं कि मैं यह सब सोचता था। आगे बता रहे हैं मतलब यह सब सोचता था और मैं भागना चाहता था, हमेशा पढ़ाई से पलायन होना चाहता था। तो अपने बारे में लेखक यहाँ बता रहे हैं। आगे लेखक लेखक बता रहे हैं कि हिंदू हिंदू बोर्डिंग हाउस के कॉमन रूम में एक सीट मुझे फ्री मिल गई थी और पंत जी की सहज कृपा से इंडियन प्रेस में अनुवाद का काम। अब यहाँ पर लेखक आगे बता रहे हैं कि उनको हिंदू बोर्डिंग हाउस के कॉमन रूम में एक उनको सीट जो है फ्री में ही बिना बिना पैसे का ही उनको मिल गया था। और उस समय सुमित्रानंदन पंत जी की कृपा से, जिसको लेखक कहते हैं कि मैं इस बात को कभी नहीं भूलूँगा, तो उनको इंडियन प्रेस से अनुवाद का भी काम मिल गया था। आगे बता रहे हैं कि अगर सचमुच कोई बात मेरी समझ में आती थी तो वह एक यही कि अब मुझे कविता, हिंदी कविता गंभीरता से लिखनी है। और लेखक अब इस बात को दिमाग में बैठा लिए थे कि उनको हिंदी कविता लिखना ही है, क्योंकि हिंदी जो होती है, हिंदी राष्ट्रभाषा होती है और कविता लिखने के बाद क्या होगा, हिंदी में जब कविता लिखेंगे तो कविता क्या होता है, कोई भी कहानीकार और या कवि जो होते हैं वे अपने देश के लिए सेवा करते हैं, देश को आगे बढ़ाने के लिए, देश के नागरिक का जो है मनोबल बढ़ाने के लिए, अपनी संस्कृति को ऊँचा रखने के लिए हमेशा कुछ न कुछ कविता और कहानी के माध्यम से लिखते हैं। तो लेखक अब सोच रहे थे कि हिंदी कविता ही एक ऐसी चीज़ है जिसको लिखकर हम देश के लिए सेवा कर सकते हैं, जिससे कि मेरा रब्त मतलब संबंध रिश्ता बिल्कुल छूट चुका था। लेकिन हिंदी में उनका रिश्ता छूट चुका था। वे जो हैं उर्दू और इंग्लिश पर अधिक ध्यान दिया करते थे, इसके बारे में बता रहे हैं। भाषा और उसका शिल्प लगभग अजनबी से हो चुके थे, मतलब हिंदी उनके लिए कुछ अजनबी सा ऐसा लगता था कि अनजान जैसा हो चुका था। आखिर हिंदी फर्स्ट फॉर्म तो मेरी कभी नहीं रही थी और घर में खाली उर्दू के ही वातावरण में पला था और घर में उर्दू का वातावरण था, सारे लोग उर्दू की पढ़ाई करते थे, लेखक भी इसीलिए उर्दू पढ़े थे और बीए में भी उर्दू ही एक विषय लेखक लिए थे। गज़ल मेरी भावुकता और आंतरिक अभावों के अपने दौर पर भरी, भली बुरी एक मौन साथी था। और गज़ल वे लिखते थे जब उनका मन भावुक हो जाता था, चिंता में वे गहरी चिंता में कभी डूब जाते थे, उनके आंतरिक अभाव मतलब अंदर में उनके जो है मन में कुछ दुख आता था तो उसको व्यक्त करने के लिए वे गज़ल भी लिख लिया करते थे। तो बता रहे हैं कि वे, वह जो है मेरा मौन साथी था। जैसी भी कुछ थी अपनी थी, शायद विषयांतर हो रहा था, मतलब विषय का अंतर हो रहा था, मगर बच्चन मेरे जिस साहित्यिक मोर मेरे हिंदी के पुनर्संस्कार के प्रमुख कारण बने, मैं उसको यहाँ कुछ स्पष्ट करना चाह रहा हूँ। लेकिन बता रहे हैं कि ये तो हिंदी से बिल्कुल अनजान जैसे थे, लेकिन बच्चन जी किस तरह से उनको साहित्यिक मोड़ दिए हैं, उनका पुनर्संस्कार मतलब उनके अंदर हिंदी के विषय में जिज्ञासा जगाए हैं, उनको संस्कार दिए, हिंदी के बारे में उनको जानकारी दिए हैं। तो इसके बारे में कह रहे हैं कि यहाँ मैं कुछ स्पष्ट करना चाह रहा हूँ। तो यहाँ वे स्पष्ट करना चाह रहे हैं इसके बारे में कि एक बार पहले भी सन 1933 में प्रीवियस का इम्तिहान दिए बिना ही यूनिवर्सिटी छोड़कर जा चुका था। तो एक बार की घटना वे बता रहे हैं कि 1933 में प्रीवियस का एग्ज़ाम देना था तो वे यूनिवर्सिटी छोड़कर जा चुके थे, मगर तब तक कुछ रचनाएं सरस्वती और चांद में छप चुकी थी और उनकी जो कुछ रचनाएं थी लेखक की, वे सरस्वती और चांद जो पत्रिका है उसमें छप चुकी थी। और बच्चन ने अभ्युदय में प्रकाशित मेरे एक सोनेट को पसंद किया था और उनको उनके जो लिखा हुआ था अभ्युदय में बच्चन जी उनके सोनेट को पसंद किया था और कहा था कि वास्तव में यह खालिश सोनेट है, यद्यपि मुझे उस उनसे मतभेद है। बहरहाल तो सन उन्नीस सौ सैंतीस में भाषा यानी हिंदी मुझसे छूट सी चुकी थी। यानी उन्नीस सौ सैंतीस की के बारे में बता रहे हैं कि हिंदी उनको ऐसा लगता था कि वे भाषा उनसे छूट चुकी है। अभिव्यक्ति का माध्यम मतलब मात्र और सदैव एकांतता अपने लिए, तो अभिव्यक्ति का माध्यम या तो अंग्रेजी था या उर्दू गज़ल, या तो वे अंग्रेजी में लिखते थे या उर्दू गज़ल लिखते थे। हाँ, आज एक बात के लिए मैं अपने पछाही मतलब सीधे साधे जाट परिवार और अपने बचपन के युग को धन्यवाद देता हूँ कि किसी भाषा को लेकर कभी कोई दीवार मेरे तरफ खड़ी ना हो सकी जो मेरे मेरे हृदय का या मस्तिष्क को घेर लेती। तो यहाँ पर अपने बचपन के बारे में यहाँ पर लेखक बता रहे हैं कि बचपन जो उनका बीता है तो उनके घर में भी ऐसा कोई मतभेद नहीं था भाषा को लेकर के।
तो इसके बारे में बता रहे हैं कि कोई भी दीवार नहीं था। अफसोस इतना ही है कि मैं जमकर कोई साधना, भाषा या शिल्प की नहीं कर सका। आगे लेखक बता रहे हैं कि हिंदी में क्यों मुझे उस समय अपनी ओर, हिंदी ने क्यों मुझे उस समय अपनी ओर खींचा, इसका स्पष्ट कारण तो मेरी चेतना में निराला और पंत थे। तो यहाँ लेखक हिंदी के क्षेत्र में किस तरह से आगे आए हैं उसके बारे में बता रहे हैं कि पंत जी और निराला जी जो हैं उनको आगे बढ़ाए थे। उनसे प्राप्त संस्कार और इलाहाबाद प्रवास और इलाहाबाद के हिंदी साहित्यिक वातावरण में मित्रों से मिलने वाला प्रोत्साहन। और जब वे खासकर इलाहाबाद आए हैं तो इलाहाबाद के दौरान, आने के दौरान उनको साहित्यिक वातावरण मिला, वहाँ बहुत सारे मित्र मिले और मित्र से बहुत प्रोत्साहन भी उनको मिला। तो इस तरह से निराला पंत और इलाहाबाद आने के बाद, मित्रों से मिलने के बाद उनको हिंदी के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका मिला और हिंदी आज भी अपनी ओर खींचती है। बावजूद कम से कम मुझ जैसों को दुखी और विरक्त करने वाले अपने संकीर्ण सांप्रदायिक वातावरण के। और लेखक बता रहे हैं कि उनको हिंदी अपने ओर खींचती है और उनका मन जो दुखी था, विरक्त हो गया था और उनका मन जो संकीर्ण वातावरण में घूम रहा था, तो उन, उनको अब आगे बढ़ने का काम हिंदी से उनको आगे जीवन जीने के लिए एक मौका मिल गया है। आगे बता रहे हैं कि बच्चन इस वातावरण को आज मर्दानावार झेल ही नहीं रहे हैं, अपनी कविता में उच्च घोष से बार बार बता भी रहे हैं कि यह वातावरण किसी भी जाति के सांस्कृतिक इतिहास में कैसी हीन संकुचित मन स्थिति का द्योतक होता है। तो लेखक जो है बच्चन जी के बारे में बता रहे हैं कि इस वातावरण को आज मर्दानावार झेल ही नहीं रहे हैं, अपनी कविता में उच्च घोष से बार बार बता भी रहे हैं कि मतलब हिंदी के बारे में बता रहे हैं कि हिंदी एक ऐसी ऐसा विषय है जो किसी के किसी के मन, जिसका मन संकुचित होता है, हीन भावना से जो ग्रसित हो जाते हैं, उसके मन स्थिति को भी सामान्य कर सकते हैं, इसके बारे में बता रहे हैं। मगर सन सैंतीस में मेरा हाल था यह था जैसे मैं फिर से तैरना सीख रहा हूँ। फिर लेखक उन्नीस सौ सैंतीस के बारे में बता रहे हैं कि लेखक की ऐसी स्थिति हो गई थी कि लग रहा था कि लेखक तैरना सीख रहे हैं। हो तीन सालों में बहुत कुछ भूला चुकने के बाद मेरी अंतः चेतना का यही स्वर था कि बच्चन शायद मुझे इसलिए इलाहाबाद लाए हैं। वह मैदान में उतर चुके थे, बस जरा आर्थिक रूप से निश्चिंत हो जाने की देर है, बहुत से बहुत एक साल। अब लेखक आर्थिक स्थिति में भी थोड़े पहले से अच्छे हो चुके थे।
और बता रहे हैं कि अब वे मैदान में उतर चुके थे, यानी हिंदी के क्षेत्र में उनकी रुचि जग गई थी और मुझे भी मैदान में उतरना है अपने तौर पर। लेखक अब सोच लिए थे कि उनको अब हिंदी के क्षेत्र में आगे उतरना है, मुझे भी कमर कस लेनी है। यही भाव मात्र मेरे मन में स्पष्ट था और मुख्य और कोई भाव नहीं। और लेखक के मन में यही भावना थी कि अब उनको कमर कस लेनी है, अब हिंदी के क्षेत्र में उनको आ, कविता या कहानी लिखने के लिए उनको तैयार हो जाना है। तो इसके लिए उनको अभिरुचि जो है जग गई है, इसके बारे में लेखक बता रहे हैं। आगे लेखक बता रहे हैं कि मुझे याद है कि बच्चन ने एक नए स्टेंजा का प्रकार मुझे बताया था। तो एक बार लेखक को बच्चन जी एक नए स्टेंजा मतलब अंतरा का प्रकार बताया था कि किस तरह से अंतरा लिखा जाता है। चौदह पंक्तियाँ मतलब सोनेट नहीं और तुकों का प्रभावकारी विन्यास, तो किस तरह से कविता लिखा जाता है, व्यवस्थित रूप से सजाकर लिखा जाता है, यह सब बच्चन जी उनको सिखाए थे। बीच बीच की अनेक पंक्तियाँ अतुकांत मतलब कविता जो होता है तुकांत और अतिका अतुकांत दो रूपों में लोग कविता लिखते हैं, तो इसी के बारे में बोल रहे हैं कि मुझे याद है कि बच्चन ने एक नए स्टेंजा का प्रकार लेखक को बताया था, चौदह पंक्तियाँ और तुकों का प्रभावकारी प्रभावकारी विन्यास मतलब तुकबंदी कविता किस तरह से व्यवस्थित रूप में लिखा जाता है और बीच बीच के अनेक पंक्तियाँ अतुकांत किस तरह से लिखा जाता है, यह सब उनको सिखाए थे। मुझे बहुत आकर्षक लगा था वह प्रकार। लेखक को यह प्रकार जो है उनका लिखने का, सिखाने का ढंग उनको बहुत ही अच्छा लगा। मैंने तबीयत पर जोर डालकर उस प्रकार में एक रचना की थी और लेखक बहुत कोशिश करने के बाद जो है उस तरह की रचना की थी। बच्चन को नहीं मालूम, मालूम किसी को भी नहीं क्योंकि कभी छपी नहीं। बच्चन के लिए तो वह कविता का एक बंद था, मेरे लिए वह एक बंद पूरी कविता हो गई। अब बता रहे हैं कि बच्चन के लिए तो वह एक बंद था, लेकिन उनके लिए, लेखक के लिए वह कविता पूरी कविता थी। मगर मैंने जो लिखा वह वस्तुतः सोनेट से अलग रूप न ले सका। बच्चन ने तब तक उस अपने नवीन फॉर्म में कोई कविता न रची थी। खैर, तो अपने कविता के बारे में इसमें बता रहे हैं। आगे बता रहे हैं कि बच्चन के निशा निमंत्रण की कविताओं के रूप प्रकार ने भी मुझे आकृष्ट किया। तो बच्चन उस समय निशा निमंत्रण जो कविता लिखे थे, तो किस तरह से वे लिखे थे, उसका रूप, उसका प्रकार, यह सब उनको बहुत ही अच्छा लगा। मैंने कुछ कविताएँ उस प्रकार में लिखने की कोशिश की, मगर मुझे बहुत मुश्किल जान पड़ा। नौ पंक्तियाँ तीन स्टेंजा, तो उसमें नौ पंक्तियाँ लिखने लिखनी पड़ती थी और तीन स्टेंजा था। तो इस तरह से प्रायः सभी कवि उस छंद में लिख रहे थे। तो उस समय के जो कवि थे इसी तरह के छंद में कविता लिखते थे। मुझसे नहीं चला, अगरचे कुछ पंक्तियाँ इस अभ्यास में शायद बुरी नहीं उतरी।
निशा निमंत्रण के कवि के प्रति मेरी एक कविता जिस पर पंत जी के कुछ संशोधन भी हैं, मतलब पंच पंत जी जो हैं उसमें कुछ संशोधन किए हैं, आ, मतलब करेक्शन भी किए हैं, जांच भी किए हैं, रूपाव काल में किए, मेरे पास आज भी अप्रकाशित सुरक्षित है, उसका भी बच्चन को पता नहीं है। तो यह सब कविता के बारे में बता रहे हैं कि बच्चन जी को वह सब कविता वे नहीं दिखाए थे। आगे बता रहे हैं कि मैं अपने कोर्स की ओर ध्यान नहीं दे रहा था, मतलब पढ़ाई पर लेखक ध्यान नहीं दे रहे थे, तो इससे बच्चन को क्षोभ था, मतलब बच्चन जी बहुत काफ़ी दुखी थे कि वे अपने पढ़ाई की ओर क्यों नहीं ध्यान दे रहे हैं। अतः मेरे मन में भी एक अस्थायी संकोच और उनके मन में भी एक संकोच जैसा था। खैर दो साल पूरा करके आखिर फाइनल का इम्तिहान मैंने फिर भी नहीं दिया। दो साल पूरा पूरे करके भी वे एग्ज़ाम फिर नहीं दिए हैं। बच्चन के साथ एक कवि सम्मेलन में भी मैं उसी साल गया था, शायद गोरखपुर। आगे बता रहे हैं, मैंने देखा कि कविता में मेरा नया अभ्यास निरर्थक नहीं गया। सरस्वती में छपी एक कविता ने निराला जी का ध्यान आकृष्ट कराया। लेखक जब सरस्वती में एक कविता छपवाए थे तो निराला जी का ध्यान आकृष्ट हुआ, मतलब निराला जी उस कविता को देखे। कुछ निबंध भी मैंने लिखे। रूपाव ऑफिस में प्रारंभिक प्रशिक्षण लेकर मैं बनारस हंस कार्यालय की कहानी में चला गया और हंस कार्यालय में वे चले गए। निश्चय ही हिंदी के साहित्यिक प्रांगण में बच्चन मुझे घसीट लाए थे, यानी बच्चन जी उनके लिए हिंदी साहित्य में लाने के लिए वे प्रेरणा बने, मतलब वे हमेशा प्रेरित करते थे आगे बढ़ने के लिए, उन्हीं के कारण वे यहाँ तक पहुँच पाए, इसी के बारे में बताए हैं। आगे बता रहे हैं कि आज मैं स्पष्ट देखता हूँ कि मेरे जीवन के इस भरपूर और कैसे आकस्मिक मोड़ के पीछे बच्चन की वह मौन सजग प्रतिभा रही है जो दूसरों को नया प्रातिभ जीवन की नैसर्गिक क्षमता रखती है। तो यहाँ पर लेखक बता रहे हैं कि आज मैं स्पष्ट रूप से देख रहा हूँ कि मेरे जीवन के इस भरपूर और कैसे अचानक जो मेरे जीवन में कितने तरह के मोड़ आए, कितने तरह की परिस्थितियाँ आई, तो उसके पीछे बच्चन की वह मौन सजग सजग प्रतिभा, यानी बच्चन जी जो हैं मुझे हर पल सहारा दिए हैं, जो दूसरों को नया प्रातिभ मतलब प्रतिभा से युक्त जीवन देने की नैसर्गिक क्षमता रखती है। मतलब उनके हृदय में, बच्चन जी के हृदय में इतना प्रेम था कि वे दूसरों को भी हमेशा आगे बढ़ाते थे। वे प्रतिभा से युक्त व्यक्ति थे और उनके जीवन देने की नैसर्गिक मतलब सहज क्षमता रखती है। मतलब यहाँ बता रहे हैं बच्चन जी की प्रतिभा के बारे में कि वे कितने प्रतिभाशाली व्यक्ति थे। वे अपने ही नहीं बल्कि पराये को भी अपना बनाते थे, उनको भी आगे बढ़ाते थे। इसके बारे में इस पंक्ति में कहा गया है।
बच्चन से मैं हमेशा ही प्रायः दूर ही दूर रहता आया हूँ। यद्यपि दूर और नज़दीक की मेरी अपनी परिभाषा है। लेखक बता रहे हैं कि यह मैं सोचता हूँ कि वो दूर है, नज़दीक है, या मैं अपने अंदर सोचता हूँ और जिनके मैं अक्सर बहुत नज़दीक रहता आया, क्या उससे मैं उनसे बहुत दूर नहीं रहा। अब यहाँ पर यह बता रहे हैं कि बच्चन जी भले ही उनके लिए दूर हैं, लेकिन शरीर से अलग अलग है, आत्मा से वे एक दूसरे के साथ हैं। और जो यहाँ पर बता रहे हैं कि जो उनके रिश्ते नाते में नज़दीक हैं, वे भी उनसे दूर हैं। मतलब इस पंक्ति में यह कहना चाह रहे हैं कि कभी-कभी ऐसे भी व्यक्ति होते हैं जो भले ही दूर रहे लेकिन आत्मा से वे नज़दीक रहते हैं, और कभी-कभी ऐसे भी कोई व्यक्ति होते हैं जो नज़दीक रहकर भी दूर होते हैं। यानी क्या होता है, नज़दीक रहना मतलब आसपास रहते हुए भी किसी को किसी के दुख से कोई मतलब नहीं रहता, किसी की परेशानियों से कोई मतलब नहीं रहता, तो फिर साथ साथ रहने से ही क्या मतलब है। लेकिन बच्चन जी ऐसे व्यक्ति थे, भले ही दूर रहते थे लेकिन हमेशा उनकी भावना, उनकी अंतरात्मा जो है लेखक को हमेशा प्रेरित किया करते थे आगे बढ़ने के लिए। ऐसा लगता था कि लेखक के वे अंतरात्मा में बसे हुए हैं, उनके साथ साथ उनको प्रेरित कर रहे हैं, ऐसा उनको महसूस होता था। आगे बता रहे हैं कि अनु हाँ आगे बता रहे हैं कि बहुत सी अनुपस्थित चीज़ें मेरे लिए उपस्थित ही के समान है, उपस्थित अनुपस्थित जैसा मैं आपको बता चुकी हूँ। यही बात वे कह रहे हैं कि जो नज़दीक रह के भी दूर रहते हैं, दूर रह के भी कोई नज़दीक रहते हैं, इस बात को यहाँ कह रहे हैं। और मैं बहुत नज़दीक आने, बहुत मिलने जुलने, चिट्ठी पत्री आदि में विश्वास नहीं करता था और लेखक इन सब बातों में इतना ध्यान नहीं देते थे। बच्चन इसलिए मेरे काफ़ी करीब रहे हैं, मगर बेसिकली बेसिकली उसी तरह जैसे एक कवि अपनी रचना के माध्यम से अपने करीब रहता है। तो यहाँ पर लेखक बता रहे हैं कि कोई भी व्यक्ति अगर कोई रचना करते हैं, कोई कविता या कहानी लिखते हैं, तो ऐसा लगता है कि कविता और कहानी के आसपास वे रह रहे हैं, अंतरात्मा में उनके बसे हुए हैं। उसी तरह उनको महसूस हो रहा था अपने साथ रहता, जिससे हम कभी नहीं मिलते या मिल सकते, युगों का व्यवधान होने के कारण। तो ये युग ही जगत प्रस्तुत, जगह प्रस्तुत भी हो सकते हैं। तो यहाँ लेखक बोल रहे हैं कि ये युग एक ही जगह प्रस्तुत भी हो सकते हैं, अतः मिलने या ना मिलने का कोई अर्थ नहीं बैठता। तो जैसा कि मैं आपको बता चुकी हूँ कि भले ही आदमी कोई मिले या ना मिले किसी से, लेकिन अगर किसी से प्रेम है, किसी से अगर अंतरात्मा मिलती हुई दिखाई देती है, तो उनसे आप मिलिए या नहीं मिलिए, लेकिन हमेशा एक न एक प्रेरणा आगे बढ़ने के लिए मिलती रहती है। इसी तरह बच्चन अपने व्यक्तित्व में, जिसे कुल मिलाकर मैं उनकी श्रेष्ठ से श्रेष्ठ कविता से भी बड़ा आंकता हूँ, बहुतों की तरह मेरे भी नज़दीक हैं। तो लेखक के व्यक्तित्व के बारे में बता रहे हैं कि ऐसा लगता है कि लेखक के वे हमेशा नज़दीक रहते रहते हैं और यह एक बिल्कुल सहज और सामान्य और स्वाभाविक ही बात है। और यह बात जो है एकदम सहज है, सामान्य है और बिल्कुल नेचुरल स्वाभाविक है कि ऐसा लगता है कि हम लेखक जो आगे बढ़े हैं वे बच्चन जी के कारण। इसका सहज, स्वाभाविक और सामान्य होना मुझे अच्छा लगता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो लेखक बता रहे हैं क्योंकि वह मुझे अपनी जगह पर मुक्त भी रखता है। मेरा अनुमान है और भी सैकड़ों व्यक्तियों को ऐसा ही अनुभव हुआ होगा। लेखक बोल रहे हैं कि मेरे साथ जो ऐसा हुआ, मुझे जो उनका सहारा मिला, ऐसा लेखक अनुमान लगा रहे हैं कि ऐसा सैकड़ों व्यक्तियों के साथ ऐसा हुआ होगा। उन्होंने भी ऐसा अनुभव किया होगा कि कभी-कभी ऐसा भी मोड़ आता है जब कोई व्यक्ति आगे बढ़ाते हैं, भले ही पास नहीं हो, लेकिन हमेशा ऐसा लगता है कि उनके रग रग में बसे हुए हैं, उनके सांसों में समाये हुए हैं और उनको प्रेरित कर रहे हैं। अनुमान ही क्यों, मुझको मालूम है कि हुआ है। मैं अपने इस अनुभव को विशिष्ट या विशेष नहीं मानता। और लेखक बोल रहे हैं कि मेरे को ऐसा अनुभव हुआ है। वस्तुतः ऐसा कुछ विशिष्ट या विशेष दुनिया में नहीं हुआ करता। लेखक बता रहे हैं कि जैसे व्यक्ति हरिवंश राय बच्चन जी थे, ऐसे विशिष्ट व्यक्ति दुनिया में बहुत कम मिलते हैं, ऐसा हुआ भी नहीं करते हैं। कोई कोई विरला ही ऐसा व्यक्ति होता है जो दूसरों के दुख को समझता है, दूसरों को आगे बढ़ाता है। तो इस तरह का बात वे कह रहे हैं। बच्चन जैसे लोग भी दुनिया में हुआ करते हैं और वह हमेशा ही ऐसे होंगे, होते हैं। और बच्चन जैसे लोग दुनिया में होते होंगे, इस सब के बारे में लेखक बता रहे हैं। असाधारण कह के मैं कहकर मैं उनकी मर्यादा कम नहीं करना चाहता। मैं लेखक कह रहे हैं कि अगर मैं बच्चन जी को असाधारण व्यक्ति कहूँ तो यह कहने से भी उनकी मर्यादा कम नहीं करना लेखक चाह रहे हैं, क्योंकि वे ऐसे विशिष्ट व्यक्ति थे जिनके बारे में लेखक कह रहे हैं कि मैं वर्णन ही नहीं कर सकता कि वे कितने महान व्यक्ति थे। मगर यह साधारण और सजह सहज प्रायः दुष्प्राय, जिसका मिलना कठिन हो भी है। लेकिन लेखक कह रहे हैं कि यह साधारण और सहज प्रायः दुष्प्राय, मतलब ऐसे व्यक्ति का मिलना कठिन भी है, ऐसा व्यक्ति बिरला ही कभी कोई किसी से मिल सकते हैं, आ, मतलब बिरला ही होते हैं। बात अजब है मगर सच है। लेखक कह रहे हैं कि लेखक के साथ जो यह सब जो बात आगे बढ़ने की जो लेखक को प्रेरणा मिली है, लेखक को जो सहारा मिला है, तो लेखक कह रहे हैं कि यह सब जब मैं सोचता हूँ तो मुझे आश्चर्य लगता है कि मेरे साथ ऐसा हुआ, मैं किस मोड़ पर था और आज मैं किस मोड़ पर हूँ। मतलब मैं कुछ करने लायक नहीं था, मैं कोई भी काबिलियत मेरे अंदर नहीं था, लेकिन जब हरिवंश राय जी बच्चन मुझे मिले हैं तो मुझे किस तरह से वे आगे बढ़ाए, इस इसके बारे में जब मैं सोचता हूँ तो मुझे आश्चर्य होता है, लेकिन यह बात सच है। तो आशा है बच्चों आप लोगों को पाठ समझ में आ गया होगा। और इस पाठ के माध्यम से लेखक यही बताना चाह रहे हैं कि जीवन में हमेशा दुखी और जो अभावग्रस्त लोग हैं उनकी मदद करना चाहिए, ज़रूरतमंदों की ज़रूरत को देखना चाहिए। और क्योंकि यह जीवन जो है, यह जीवन क्षणभंगुर है। हम लोग कुछ दिन के लिए यहाँ आए हैं, न जाने सांस कब रुक जाएगी और कौन कब किससे बिछुड़ जाएगा। तो इस पाठ के माध्यम से यही सीख मिलता है कि मनुष्य के अंदर मानवता का गुण अपनाना चाहिए, इंसानियत का गुण अपनाना चाहिए, दुख और सुख में सबका साथ देना चाहिए। कौन गरीब है, किसको क्या ज़रूरत है, इसका भी ध्यान रखना चाहिए। ऐसा नहीं है कि केवल हम पढ़ाई कर रहे हैं, क्लास पास कर रहे हैं और हम कोई जॉब कर लें तो केवल अपने लिए सोचना तो पशु भी सोचते हैं, लेकिन जो दूसरे के भलाई के लिए सोचते हैं उसका जीवन सफल होता है। तो यही मानवता होती है। तो इसी बात का इस पाठ में जिक्र किया गया है। तो बच्चों आशा है आपको पाठ समझ में आ गया होगा और एग्जाम के लिए अच्छी तरह तैयार कर लीजिएगा। और बच्चों मेरे चैनल DEVZ NAGRI को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है उसे क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी बच्चों। धन्यवाद।